प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम रीतिकालीन कवि भूषण के काव्य में राष्ट्रीयता की भावना विषय पर बात करेंगे। हिंदी के अन्य रीतिकालीन कवियों में भूषण का एक अलग ही और एक विशिष्ट स्थान इसलिए है क्योंकि उन्होंने और कवियों से अलग हटकर, यानी रीतिकालीन कवियों में जो मुख्य रूप से श्रृंगारिक काव्य का सृजन करते थे, ऐसे में भूषण वो कवि थे जिन्होंने उन्हीं परिस्थितियों में रहते हुए और अपना जो भाव था, अपनी जो विचारधारा थी, वो राष्ट्रीयता पर भी केंद्रित की। उस समय मुगल साम्राज्य चल रहा था और ऐसे में मोरंग, मुगल साम्राज्य के राजा के रूप में औरंगज़ेब का शासन था। औरंगज़ेब अत्याचारी शासक के रूप में जाना जाता था। उसने अपने पिता को कैद में डाला, भाइयों को मौत के घाट उतार दिया। ये सब कुछ करने के बाद में वो राजगद्दी पर बैठा था। इस बात का इतिहास साक्षी है। हिंदुओं के प्रति उसकी नीति बहुत अधिक कठोर थी। हिंदुओं पर औरंगज़ेब ने जजिया कर लगाया था। हिंदुओं के जो मंदिर थे, उनको तुड़वा कर और उन्हीं पत्थरों से मस्जिदों का निर्माण वो करवाता था। देव प्रतिमाओं को खंडित करवा देता था। अब ऐसी स्थिति में वो देश जिसमें सांप्रदायिक सौहार्द सदैव कायम रहा, जब इस तरह का शासक होगा तो वहाँ पर कैसे सौहार्द रह सकता है? ऐसे में एक वर्ग मुसलमानों में भी एक ऐसा था जिस पर वो अत्याचार करता था। दक्षिण में बीजापुर, गोलकुंडा आदि बहुत प्रसिद्ध मुसलमानी रियासतें थी और लगभग मुगल दरबार से इनका युद्ध होता ही रहता था। इन सब परिस्थितियों के बीच शिरोमणि महाराज शिवाजी एक ऐसे उदयमान नक्षत्र के समान राजनीतिक क्षितिज पर उदित हुए। उन्होंने अत्याचारियों का सामना करने तथा हिंदू साम्राज्य को स्थापित करने का स्वप्न देखा। भारतीय संस्कृति तथा सभ्यता को विकृत होने से बचाने का वे बहुत प्रयास करने लगे। अफजल खां को मार देने, शाइस्ता खां को पूना से भगा देने तथा सूरत की लूट आदि ऐसी घटनाएँ घट गई जिससे कि शिवाजी का यश चारों ओर फैलता गया।
भूषण राष्ट्रीय विचारों के कवि थे और वे शिवाजी वर, उन्होंने बहुत एक सुंदर और बड़ी प्रभावी कृति लिखी शिवा बावनी। उन्होंने शिवाजी के इसी राष्ट्रीयता की भावना को प्रकट किया है। उन्होंने एक पद लिखा जो बड़ा प्रसिद्ध रहा, कूरम कूरम कमल कम दुज है, कदम फूल, गोर है गुलाब राना, केतकी विराज है, पांडरी पंवार जूही सोहत है चंद्रावल, सरस बुंदेला सो चमेली साज बाज है, भूषण भनत सुचकुंद बड़ गुजर है, बघेले बसंत सब कुसुम समाज है, लेई ऐसे अतेन को बैठी न सकत अहे, अली नवरंगजेब पंपा शिवराज है। इस पद में उस समय के सभी वीर राजाओं को फूलों की उपमा देकर कवि ने औरंगज़ेब को भ्रमर बताया। उदयपुर के राणा को उन्होंने केतकी का फूल कहा, जहाँ वह बड़ी कठिनाई से पहुँच सका था, उन पर अधिकार कर सका था। शिवाजी को उन्होंने चंपा का फूल कहा, जहाँ वह पहुँच, जहाँ वह पहुँच सका। चंपा का फूल जहाँ वो पहुँच ही नहीं सका। हिंदी साहित्य के इतिहास का ये सौभाग्य ही कहा जा सकता है कि उसका आरंभ ही वीररस प्रधान काव्यों से होता है। उस समय के प्रसिद्ध कवि चंद बरदाई ने महाराज पृथ्वीराज को विदेशी आक्रमणकारी मोहम्मद गोरी से युद्ध करते भी देखा था। ये सब बातें प्राचीन काव्यों से हैं। यहाँ हम केवल भूषण की बात कर रहे हैं और भूषण का जो काव्य है उसमें राष्ट्रीयता की बात कर रहे हैं। तत्कालीन परिवेश का भूषण के काव्य पर पूरा प्रभाव रहा और औरंगज़ेब और छत्रपति शिवाजी, इन दोनों के संघर्ष में भूषण जो थे वो शिवाजी के आश्रय में थे। उन्होंने शिवाजी की प्रशस्ति में कई वीर रसपूर्ण कविताएँ रची और ये वो कविताएँ हैं जिन्होंने राष्ट्रीय भावना को नई गति प्रदान की।
कुछ आलोचक यद्यपि ये भी आरोप लगाते हैं कि भूषण ने धन के लालच में आकर, पैसे के लालच में आकर और शिवाजी का गुणगान किया था और औरंगज़ेब की निंदा की थी, लेकिन यदि हम तटस्थ भाव से देखें तो निश्चित रूप से औरंगज़ेब जैसे शासक का कोई समर्थन कैसे कर सकता है जो हमारी मूल भारतीय संस्कृति का दुश्मन था। ऐसे में भूषण ने उसके विरुद्ध और उसके विरुद्ध और उनके विरुद्ध लड़ने वाले राजा शिवाजी जैसे व्यक्ति की यदि तारीफ की है, प्रशंसा की है, तो निश्चित रूप से ये उचित है। औरंगज़ेब के शासन का क्योंकि केवल और केवल विरोध शिवाजी कर रहे थे, वे हिंदुओं के रक्षक थे और भारतीय सनातन संस्कृति की रक्षा भी कर रहे थे। ऐसे में भूषण की जो शिवा बावनी है उसमें इन सब परिस्थितियों को बहुत ही बखूबी, बहुत सशक्त रूप में भूषण ने शिवाजी के शौर्य का वर्णन किया है। यद्यपि कुछ कथनों में लगता है कि वो बहुत अधिक अतिशयोक्तिपूर्ण लिख रहे हैं, लेकिन यदि हम शिवाजी की तत्कालीन परिस्थितियों में हिम्मत, साहस को देखें तो ये सब कुछ जो उन्होंने लिखा वो कम था। भूषण को कई लोग केवल और केवल हिंदुओं का पक्ष लेने वाले कवि भी कहते थे, लेकिन ये आरोप भी उचित नहीं है, क्योंकि एक तरफ जहाँ वो औरंगज़ेब का पुरजोर विरोध करते हैं, वहीं पर वो अकबर, हुमायूं जो न्यायप्रिय शासक थे उनके पक्ष में भी लिखते हैं। इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि वो पूरी तरह से हिंदुओं के समर्थक और मुसलमानों के विरोधी थे। भूषण की राष्ट्रीय विचारधारा में ध्यान यदि हम केंद्रित करें तो रीतिकालीन कवियों में हम पाएँगे कि वो पहले ऐसे कवि थे जिन्होंने राष्ट्रीय विचारधारा पर आधारित काव्य सृजित किया और ये तत्कालीन परिस्थितियों में बहुत अधिक आवश्यक भी था। महाराज छत्रसाल और शिवाजी उस काल में ऐसे पुरुष थे जिनके अंदर राष्ट्रीय चेतना कूट कूट कर भरी हुई थी और उन्हीं व्यक्तियों का गुणगान भूषण ने अपने काव्य में किया है।
उस काल की राष्ट्रीयता को ध्यान में रखकर उन्हीं ने, उन्हीं लोगों ने औरंगज़ेब का एकमात्र मुकाबला किया। अब आप अंदाज़ा लगाएँ कि यदि उस समय वो भी औरंगज़ेब का विरोध नहीं करते तो हिंदुओं की क्या स्थिति बनती या भारत में सांप्रदायिक सौहार्द कैसे रह सकता था। इसलिए भूषण की जो राष्ट्रीयता है वो वास्तव में राष्ट्रीयता है, उसमें कहीं भी कोई जातीयता या जातिवाद नहीं है। इस तरह से यदि कोई कहता है तो हम ये कहेंगे कि वो कथन पूरी तरह से भ्रामक और गलत है। औरंगज़ेब के बारे में किसी एक ने नहीं, पूरा इतिहास इस बात का गवाह है कि वो ज़बरदस्त हिंदू विरोधी व्यक्ति था और लूटपाट, मंदिर तोड़ना आदि निरंतर वो कार्य करते थे। और ये वे कार्य हैं जो अराजकता का वातावरण तैयार करते हैं। शासन व्यवस्था के लिए शासक होता है, लेकिन औरंगज़ेब का उद्देश्य ऐसा था ही नहीं। व्यवस्था नाम की कोई चीज़ उस समय नहीं थी। केवल और केवल अपने मुगल राज्य को समृद्ध बनाना उसका उद्देश्य रह गया था। चारों तरफ़ कट्टर जातीयता बढ़ रही थी। इसलिए भूषण का इन परिस्थितियों में राष्ट्रीय विचारधारा को सामने ले आना बहुत ही प्रशंसनीय है। भूषण के काव्य से ही राष्ट्रीय विचारधारा आगे पनपी और आगे चलकर किस तरह से एक एक व्यक्ति में राष्ट्रीयता की भावना आई और हमारा देश आज़ाद हो सका। अन्य रीतिकालीन कवियों का सारा ध्यान केवल श्रृंगार और वासना पर था। वहीं भूषण ने अपने राष्ट्रीय कवि का पूरा कर्तव्य निभाते हुए और राष्ट्र प्रेम को स्थापित कर, करने में अपना योगदान किया। धन्यवाद।